उज्जेन की बर्णगर तेहसिल के जस्साखड़ी गाओं में बेदकल किये जाने के आदेश के पत्र मिलने के बाद गरी परिवार परेशान है। ऐसे ही परिवार की एक व्रद्ध महिला और उसकी बहु ने आवेदन देकर समस्या से अउगत कराया है। व्रद्ध महिला और उसकी बहु सहीद परिवार के सदस्यों ने शिकायद में बताया कि ग्राम पंचायद द्वारा पत्र मिला हुआ है। तेहसिल कारेले से अधिकार्यों द्वारा कहा जा रहा है कि हम जहां पर निवास करते हैं वहां से हट जाएं नहीं तो मकान को धारशा कर दिया जाएगा। जबकि मुक्यमंति शिवरासी चोहान मंच से कहते हैं कि जो गरीब वर्षों से जहां निवास कर रहे हैं उनको वहां रहने दिया जाए। बंडगर तेहसिल के अधिकारे द्वारा बेवज़े परिशान किया जा रहा है और हमारी जगल से हटाए जाने जाए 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 क्योंकि पेसे वाला के ऐसी ओकान गरीब वाले कोई ओकाद निये गरीब लोग कोई वेलू एसन भी निस दुनिया एसे वालों कि वेलू एसन भर आज करेखे तो कोई नी तो नी तो कहा रहती है आप परसंद करता है आप पंचाथ ने दिया पठा सर्फत शाभे जगा मापके दी, ने ओर परचान करिया है लोकों, खेतवला गाना परचान करी गया, क्या करा, सब दूर फरी गया, यह पटों शुदार निकरी गया, सब शुदार निकरिया, काया होई गया, जो दोड़ दोड़ इने, आई पैसा लगाना, किस्ते ले ले लें बनायो, बरीरे, दाड़की करी करी ने, इसार ने अबे, दड़ाओन आडर लई आया, ए खेत वाला, काई कर? अबे, इना बरांके, पेट बरांके, काई करांके, बेमारी में लगाडांके, काई कर? बोलो, पत्वरी साब आया, चार दान आगिया, पत्वरी साब गरे, के समान थामारा अठाओ, हमी मकान दाडाओ, चार दान ने, मोल भी लेला, थामारे पैसा लेनावे तो लेलो के, हमी बोल भी लांगाबी, वेची दो, जूक ये अमाने, वेची दो, चकाई वेची दान सर मुख याँ जाओंगा, बुडी लोगाई मांदी आजी वह जोन मना कून दे, यो देड़े देगत मूरूंगा क्या, यो ठेकादार, यो देजो मना चार अजार तो, इन्ती मारे गुजारो चाली रो, मांदाज में लगाड़ू, पेड़ भरू, के खीशत भरू, वही चाचार खीशत लेईने बनायो, अब यहाँ जाओं, तेसिल दार करने, तो वीवी नी सुने, सर्पन करने जाओं, तो वीवी नी सुने, क्या जाओं, यह बार बार अठावनों, आडर लावे बार बार, ड अठावन, अठावन, देडावन, देडावन, जो के, तो हम तक आया हुए, कि हम क्या जाओं, यह बार बार बार, बुड़ापा में, मारो जी भी गब रहा, हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए, आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें, और पास में लगे बेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें